अब नाम विकास ठाकोर है और मैं ग्राम कथेड का स्थाई निवासी हूँ और पिछ ग्राम कथेड के बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाहूंगा कि हमारा क्षेतर बहुत लंबे समय से बसाल पंचायत के अंतरगत ही है अंतरगत आता था लेकिन अभी हाल ही मैं जो नग नगर निगम में समयलित हुआ है इसमें यह कहना चाहूंगा कि जो इवाड नंबर 17 हमारा बनाए यह सारा ही नया क्षेतर है और इस क्षेतर में बहुत सी ऐसी चीजे हैं जो अभी होने को बाकी है हम दूसरे नगर निगमों को अगर देखे जैसे शिमला नगर निगम है य स्टीट लाइट की हम बात करते हैं रास्ते सडकों की मुरंवत होनी बहुत जरूरी है और भी बहुत सी ऐसी समस्ये स्टीट लाइटों कोई प्रॉलम रात के अंधेरे में लोगों को मुश्किल होता है चलना कुत इतनीisiónप पीशे दोड़ भागते हैं तो ऐसी और भी बहुत सी समस्या हैं अगर मुझे कॉंग्रेस पार्टी आशिरवाद देती है मौका देती है और क्यूंकि मैं बहुत लंबे समय से कॉंग्रेस पार्टी से जुड़ा हूँ नसुआई से मैं च्छातर आजनीती से ही अपने पॉलिटिकल करियर की शुरुआत की थी वर्ष 2005 में नसुआई में हम प्राइमरी मेंबर एक्टे मेंबर सोलन डिगरी कॉलेज में जब मैं पढ़ता था उस समय थे उसके बाद 2010 से मैं 2012 तक सोलन युवा कॉंग्रेस का जनल से कर रहे हैं और अगर पार्टी हम पर बरोसा जिताती है एजा यूथ मुझे आशिरवात देती है क्योंकि मैं एक बात आपको कहना चाहूंगा कि हाल ही में जो पंचाईती राज के चुनाव संपन हुए हैं तो आपने उन चुनाव में देखा होगा 20-20 साल से लेके 25 साल तक लड़के लड़कियां जो यूथ है हमारा यंग है उसको लोगोंने मैक्समम मेंडेट दिया है लोगों को नए हमारा यूथ चुन के आए तो कहीं ना कहीं आज यूवाओं का वक्त है मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि मैं खुद एक यूवा हूँ और अभी जो हमारी जीव जील पकड़ ले आकान करना शुरू कर दे तो एक जिद होती है इंसान के अंदर एक जील होती है ठानी हूँ इनसान है तो उसको इंसान पूरा कर सकता है तो आज मैं खुद आयम जस 35 यर्स 35 साल का भी मैं हूँ और मैं चाहता हूँ कि ये एक मेरे पास सही समय है कि मैं अप अपनी लोगों को और वू सुविदा एक नगर निगम में लोगों के लिए मिलनी चाहिए वह उसको मोहिया करवाने के लिए बरसक प्रतन करोंगा और अपने वाड को अपने 18 को एक आधरशावाड बनाने की कोशिश करोंगा